She says me, she tells me, he tells to me, he says to me. इन चार सेंटेंसेस में से दो सेंटेंसेस गलत हैं और दो सही हैं। अगर आपको ज़रा सा भी टाइम लग रहा है सही और गलत को समझने में, तब तो आप इस वीडियो में एंड तक ज़रूर से बने रहिएगा। मैं आपको फ़र्क भी बताऊंगी कि क्या है और कब क्या यूज़ करना है ये भी बताऊंगी। She says मी गलत है, she tells मी सही है। जबकि बोलने, कहने, बताने के लिए हम से और टेल दोनों का यूज़ करते हैं, तो क्या फ़र्क है? ही टेल्स टू मी गलत है, ही सेज टू मी सही है। तो गाइज aaj baat karenge से और टेल वर्ब के बारे में। इन दोनों का मतलब कहना, बोलना, बताना, कभी-कभी सुनाना भी होता है, वो भी आप देखेंगे इस वीडियो में कब क्या यूज़ करें and what is the difference, अंतर क्या है दोनों में। तो गाइज वीडियो में एंड तक बने रहें। My name is Kanchan, you are watching me on English connection. और अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, उसके बाद आने वाले बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको हर दिन नोटिफिकेशन मिले और आप हर दिन नया कुछ सीख पाएँ। तो गाइज मैं आपको बता दूं पहले कि ये दोनों ही इर्रेगुलर वर्ब्स हैं। इर्रेगुलर वर्ब्स वो होते हैं जिनकी सेकंड और थर्ड फॉर्म में ईडी नहीं लगाया जाता। तो आप देख सकते हैं से की सेकंड फॉर्म भी सेड है और थर्ड फॉर्म है सेड, और टेल की सेकंड और थर्ड फॉर्म है टोल्ड। ठीक है, तो हमें इन चारों को समझना है, से, सेड, टेल, टोल्ड, कब किसको यूज़ करें और ये टू वाला जो चक्कर है वो क्या है और क्या सही है क्या नहीं। से मीन्स होता है कुछ कहना, बोलना, बताना, मतलब पूरा फोकस उस इंफॉर्मेशन पर होता है जो हम बता रहे हैं। लेकिन टेल का यूज़ हम मोस्टली वहाँ करते हैं जहाँ हम किसी पर्सन से कुछ कहते, बताते हैं या बोलते हैं। मतलब टेल का यूज़ आप तब करें जब उस व्यक्ति को भी आप मेंशन कर रहे हैं। हालांकि से का भी यूज़ आप तब कर सकते हैं, लेकिन वहाँ पे थोड़ा सा कुछ चेंज होगा, वो आपको दिखेगा। सो, आपने क्या समझा, यू से समथिंग, आप कुछ कहते हैं, and you tell someone something, आप किसी से कुछ बताते हैं, किसी से कुछ बोलते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। वेयर इज ही गोइंग, मैंने पूछा वेयर इज ही गोइंग, वो कहाँ जा रहा है, तो आप कहते हैं ही डिडंट से, मतलब उसने कहा नहीं। और या तो आप बोल सकते हैं ही डिडंट टेल मी, उसने मुझे बताया नहीं, मतलब मुझे वो इन्फॉर्मेशन उसने नहीं दी। तो देखिए टेल के साथ मी है और से अकेले यूज हुआ है। फर्क दिखा आपको, he didn't say, he didn't tell me. तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि टेल का यूज़ आप जब भी कर रहे हैं तो वो पर्सन आएगा ही आएगा वहाँ पर। I want to say something about my father, मैं अपने पिता के बारे में कुछ कहना चाहती हूँ। I want to tell you something about my father, मैं आपको मेरे पिता के बारे में कुछ बताना चाहती हूँ। तो यहाँ पर फोकस कहाँ है, टेल you, ये say something, tell you something, clear. अब देखिए what did she से, उसने क्या कहा।
तो हम केवल उस इंफॉर्मेशन को मांग रहे हैं, उसने क्या कहा ये जोर दे रहे हैं हम। What did she tell you, उसने तुमसे क्या कहा, तुम्हें क्या बताया, तो Tell you. क्लियर, समझ में आ गया आपको? से के बाद आप नहीं यूज़ कर सकते। देखिए ये बात ध्यान रखिएगा, आप ये नहीं कह सकते what did she say you और what did she say him और हर, ठीक है। इसके बाद हम उस पर्सन का यूज़ नहीं कर रहे हैं। और जब मैं पर्सन बोल रही हूँ मतलब व्यक्ति बोल रही हूँ, तो किसी का नाम भी हो सकता है या फिर कोई प्रोनाउन हो सकता है, जैसे कि हम यूज़ कर रहे हैं you, him, her, me, us, ये सारी चीज़ें, ठीक है। They said that class was cancelled, ठीक। तो यहाँ देखिए they said और सीधे आ गया दैट। यहाँ देखिए they told me that class was cancelled. अगर आप बोलते they told that class was cancelled तो वो गलत हो जाएगा। अगर टोल्ड यूज़ किया है तो उसके बाद मी का यूज़ आपको करना है। उसी तरीके से यहाँ पे आप नहीं बोल सकते they said me that class was cancelled. अगर यहाँ पर आप मी लगाएंगे तो वो गलत होगा, ठीक है। Did he say where he was, क्या उसने बताया कि वो कहाँ था, क्या उसने कहा वो कहाँ था। Did he tell you where he was, क्या उसने तुम्हें बताया कि वो कहाँ था। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि फोकस किस चीज़ पर है। She said that she didn't know that, उसने कहा कि उसे नहीं पता था, ठीक। She told him that she didn't know that, उसने उससे बताया कि उसे वो नहीं पता था। तो यहाँ पर आप देखिए कि हमने टोल्ड हिम यूज़ किया है और यहाँ पे सेड हिम बोल नहीं सकते। तो अगर हम ये बताना चाह रहे हैं, हम हिम का यूज़ करना चाह रहे हैं और सेड के साथ, तो कैसे करेंगे? तो उसके लिए ये ऑप्शन है कि आप टू का यूज़ कर लें। She said to him that she didn't know that, या फिर she told him. मतलब Tell या टोल्ड के बाद डायरेक्ट वो पर्सन आ जाएगा। और अगर आप से या सेड के बाद यूज़ करना चाह रहे हैं तो आप टू का यूज़ कर लें। तो आप ये भी कह सकते हैं said to is equal to told, ठीक, या say to is equal to tell. तो ऐसे कंडीशन में दोनों ऑप्शंस हैं। डैडी से बोलो इलेक्ट्रिशियन आया है, tell dad the electrician has come. तो जब भी आपको ये बोलना हो कि उनसे बोलो ऐसा हुआ है, तो आप Tell का यूज़ करेंगे। अब एक एक्सेप्शन है, उसे देख लीजिए आप। Always use tell with words such as the truth, a lie, a joke, a story. मतलब ट्रूथ, लाई, जोक, स्टोरी, इसके साथ आप Tell का यूज़ करते हैं, इसके साथ से का यूज़ नहीं होता कभी भी। You should never tell a lie. Come on Eddie, you are good at telling jokes. She is telling the truth. Tell a story मतलब एक कहानी सुनाओ। तो मैंने आपसे कहा था ना कि Tell का मतलब सुनाना भी होता है, तो यहाँ पर एक चुटकुला सुनाओ, Tell अ जोक, एक कहानी सुनाओ, tell a story. He is extremely funny when he tells a joke.
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमने किसी पर्सन का यूज़ नहीं किया है। मैंने कहा कि Tell जब भी आएगा तो पर्सन आएगा, तो अगर आप इनको यूज़ कर रहे हैं तो उसके बिना भी आप यूज़ कर सकते हैं। और इन केस अगर आपको यही बोलना है कहानी सुनाओ, Tell अ स्टोरी, इतना बोला। अगर आप बोलते हैं मुझे कहानी सुनाओ तो आप बोल सकते हैं Tell मी अ स्टोरी, या फिर एक, एक और ऑप्शन है tell a story to me, tell a story to me. तो यहाँ पर भी आप टू का यूज़ कर सकते हैं अगर बीच में आप कुछ यूज़ कर रहे हैं तो। Tell that to me, tell me that, मुझे वो बताओ। Tell that to me, मुझे वो बताओ। एक चीज़ के लिए हम दोनों का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, दोनों तरीके से बोल सकते हैं। तो आपके सामने ये तीन तरीके के स्ट्रक्चर सामने हैं Tell के लिए। क्लियर? तो अब आपके लिए क्वेश्चन है, जल्दी से कमेंट सेक्शन में आपको वीडियो पॉज करके बताना है, मुझे एक कहानी सुनाओ, Tell मी अ स्टोरी और say me a story. I am sure कि आप इसका जवाब दे लेंगे एंड I am sure आपको वीडियो बहुत पसंद आई है, कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया है। जल्दी से लाइक कर दे वीडियो को, शेयर जरूर कर दे अपनी सभी फ्रेंड्स और फैमिली ग्रुप्स में। साथ ही साथ अगर अभी तक आपने मेरा ऐप इंस्टॉल ना किया हो तो प्ले स्टोर पर जाएं, english connection टाइप करें, ऐप को इंस्टॉल करें और वहाँ भी रोज आपको कुछ नया सीखने को मिलेगा। मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में। अगला टॉपिक अगर आप चाहते हैं कि मैं आपके किसी टॉपिक को कवर करूँ तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर से लिख के बताइएगा। जय हिंद।